क्या आप जानते हैं कि वह दस शब्द कौन से हैं जिन्हें सीधा पढ़े या उल्टा दोनों सही हैं। जैहिंग दोस्तों, स्वागत है आपका इस नए विडियो में। आगे हम इस सवाल का जवाब भी देखेंगे लेकिन अभी हम शुरू करते हैं आज के छोटे छोटे ओप्शनल सवालों को। हमेशा की तरह हर सवाल के जबाब के लिए आपके पास पांच सेकिंड होंगे। तो यह रहा आज का पहला सवाल। भारत में सबसे ज़्यादा गेहूं का उत्पाद कहा होता है। वेर इस मैक्सिमम वीक प्रोड्यूस्ट इन इंडिया। ए उत्तर प्रदेश्ट। वीव वेस्ट बैंगॉल। सी महाराश्ट्र। डी मध्य प्रदेश्ट। आपका टाइम शुरू होता है। अब। यदि आपने चुना है उत्तर प्रदेश्ट। तो आपका उत्तर सही है। और अब यह रहा अगला सवाल। भारत में सबसे जयादा चवल का उत्तपाद कहां होता है। वेर इस मैक्सिमम राइस प्रोड्यूस्ट इन इंडिया, ए पंजाब, वीव वेस्ट बैंगॉल, सी असाम, डी हर्याना, आपका टाइम शुरू होता है, अब यदि आपने चुना है वेस्ट बैंगॉल, तो आपका उत्तर सही है, भारत में सबसे ज़्यादा चवल का उत्पाद वेस्ट बैंगॉल यानि पश्चिम बंगाल में होता है, और अब यह रहा अगला सवाल, भारत में सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पाद कहां होता है, वेर इस दा मैक्सिमम शुगरकेन प्रोड्यूस्ट इन इंडिया? A. हर्याना V. मध्य प्रदेश्ट C. महाराश्ट्र D. गुजराथ आपका टाइम शुरू होता है अब यदि आपने चुना है महाराश्ट्र तो आपका उत्तर सही है भारत में सबसे ज़्यादा गन्य का उत्पाद महाराश्ट्र में होता है और अब यह रहा अगला सवाल भारत में सबसे ज़्यादा सोयावीन का उत्पाद कहां होता है? Where is maximum sobeen produced in India? A. उत्तर प्रदेश्ट V. करनाटका C. महाराश्ट्र D. मध्यप्रदेश्ट आपका टाइम शुरू होता है अब यदि आपने चुना है मध्यप्रदेश्ट तो आपका उत्तर सही है भारत में सबसे ज़्यादा सोयावीन का उत्पाद मध्यप्रदेश में होता है जिन साथियों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वह इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन से नोटिफिकेशन ओन कर लें और हाँ विडियो पर अपने कमेंट जरूर दें अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ तो ये रहा अगला सवाल भारत में सबसे अधित क्रिशी वाला राजे कौन सा है? विच इस दे लार्जेस्ट एग्रिकल्चरल स्टेट इन इंडिया? ए उत्तर प्रदेश्ट वी मध्य प्रदेश्ट सी वेस्ट बेंगॉल डी पंजाब आपका टाइम शुरू होता है अब यदि आपने चुना है उत्तर प्रदेश्ट तो आपका उत्तर सही है भारत में सबसे अधित क्रिशी वाला राजे उत्तर प्रदेश है वीडियो के शुरू में सवाल था कि वह दस्ट शब्द कौन से है? जिन्हें सीधा बढ़ा या उल्टा दोनों सही है यदि आप दस्ट शब्दों को जानते है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट में लिख दें हम इसका उत्तर देखेंगे अपने अगले वीडियो में तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में कुछ नए सवालों के साथ वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद